हेलो गाइस, आप सभी का आपके अपने Bhagat Singh fitness YouTube channel पर फिर से स्वागत है। आज का वीडियो हाइट इंक्रीज पर है। आज मैं आपको बताऊंगा हाइट इंक्रीज के लिए कौन से फ्रूट आपको खाने चाहिए। अक्सर होता क्या कि अगर आप भी परेशान हो गए हाइट इंक्रीज करने के लिए एक्सरसाइज करके, एक अच्छी डाइट लेकर, तो मैं कुछ फ्रूट्स बताऊंगा जिससे आपकी हाइट इंक्रीज ज़रूर होंगी। अगर आप रेगुलर इन फ्रूट्स का सेवन करेंगे तो 100% रिजल्ट मिलेगा। अक्सर होता क्या, जब भी हम हाइट इंक्रीज की बात करते हैं कहीं ना कहीं हमारी हाइट को लेकर काफ़ी परेशानी रहती है, क्योंकि वेट लॉस करना आम बात है, वेट गेन करना भी एक छोटी सी बात है, क्योंकि हम वजन भी बढ़ा सकते हैं, वजन भी आसानी से घटा सकते हैं, लेकिन एक हाइट इंक्रीज करना बहुत ही बड़ा टास्क होता है हमारे लिए, क्योंकि हाइट बढ़ना बहुत ही मुश्किल होता है। इसीलिए आज का वीडियो है फ्रूट्स पे कि कौन से फ्रूट्स खाकर हम हमारे न्यूट्रिशन की कमी को दूर कर सकते हैं और हमारी हाइट इंक्रीज में मदद मिल सकती है। काफ़ी वीडियो मैंने अपलोड किए हाइट इंक्रीज के लिए, कौन सा योगा करना, कौन सी एक्सरसाइज करना, सभी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। लेकिन ये वीडियो है फ्रूट्स के ऊपर कि कौन से फ्रूट्स खाकर आप, आप अपनी हाइट इंक्रीज कर सकते हैं, क्योंकि वो जो फ्रूट्स मैं बताने वाला हूँ उनमें काफ़ी न्यूट्रिशन है जिससे आपके हाइट इंक्रीज होने में काफ़ी मदद मिलेंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बेल आइकन बटन पर क्लिक करें। चलो वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, आपको सबसे पहले एक चीज़ का हमेशा सेवन जरूर करना चाहिए, वो है पनीर, क्योंकि पनीर में काफ़ी न्यूट्रिशन होते हैं, जैसे कि calcium, vitamin B, D, C, E, सभी तरह के nutrition, calcium, iron, potassium, protein, सभी तरह के न्यूट्रिशन होते हैं। और एक बात हमेशा ध्यान रखें गाइस, जो भी आर्मी या पुलिस या किसी प्रकार की तैयारी करता है या हाइट इंक्रीज करता है तो मेन चीज़ होती है डाइट। आपका न्यूट्रिशन अच्छा हुआ तभी आपकी हाइट इंक्रीज होंगी। अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं लेकिन अगर आपकी डाइट अच्छी नहीं है, आपका न्यूट्रिशन अच्छा नहीं है, अच्छी चीज़ें फॉलो नहीं कर रहे, तो आप ऊपर से तो वर्कआउट कर रहे हैं लेकिन अंदर का प्रोटीन आपको मिल नहीं रहा, आपको कैल्शियम नहीं मिल रहा, आपकी बॉडी के लिए न्यूट्रिशन बहुत ही ज़रूरी है। तो आपको पनीर को ऐड करना चाहिए। हाइट इंक्रीज में पनीर काफ़ी मदद करता है क्योंकि एक हेल्थी चीज़ है और पनीर दूध से बनता है। आपको पता है दूध के काफ़ी फ़ायदे होते हैं। कहीं ना कहीं अपन मॉर्निंग में दूध की एक गिलास तो पीते ही पीते वर्कआउट के बाद, इसीलिए आपको सबसे पहले पनीर को अपनी डाइट में ऐड करना चाहिए। जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं, एक्सरसाइज का वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसको फॉलो करें। एक्सरसाइज के बाद आपको पनीर का सेवन करना। अगर आप भी हाइट इंक्रीज करना चाहते हैं तो अपने फ्रूट्स में पनीर को जरूर ऐड करें। पनीर को सेकना बिल्कुल भी नहीं। बहुत सारे ऐसे होते हैं उसको पनीर को स्पाइसी बनाने के लिए उसको तवे पे या किसी भी प्रकार का फ्राई कर लेते हैं ऑयली में। नहीं, आपको कच्चा पनीर का सेवन करना, तभी आपके हाइट इंक्रीज में काफ़ी मदद होगी। तो फर्स्ट चीज़ है फ्रूट्स में पनीर। पनीर का आपको सेवन करना है। अगर आप भी अपनी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आपको पनीर का सेवन जरूर करना चाहिए।
गाइस सेकेंड नंबर पे है अखरोट। अब अखरोट ने आपने कभी ना कभी तो अखरोट का नाम सुना ही होगा। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है एक तरह का हाइट इंक्रीज करने में, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा विटामिन्स होते हैं। मतलब कि जो भी अखरोट यूज़ करता है ना, जब भी हम रनिंग करते हैं या कोई भी फिजिकल एक्टिविटीज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा बॉडी पेन होता है, हाथ पेन करना, पाँव पेन करना, तो वो सारी समस्या इससे दूर हो जाती है, क्योंकि अखरोट में काफ़ी न्यूट्रिशन होते हैं और एक हाइट इंक्रीज करने में ये काफ़ी मदद करता है। अगर गाइस आप भी कहीं ना कहीं अपनी हाइट इंक्रीज करना चाहते हैं तो अखरोट का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें काफ़ी न्यूट्रिशन होते हैं, प्रोटीन होता है, कार्बन होता है, मतलब कि आयरन, किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती है। तो आपको भी अपने न्यूट्रिशन में और अखरोट का सेवन जरूर करना चाहिए। अगर आप भी हाइट इंक्रीज करना चाहते हैं तो आपको अखरोट का सेवन जरूर करना चाहिए। मैं अखरोट की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से उसको परचेस कर सकते हैं। गाइस थर्ड नंबर पे है बादाम। हाइट इंक्रीज में बादाम भी काफ़ी मदद करती है। याददाश्त मजबूत करने के लिए आप बादाम का सेवन जरूर करते होंगे, लेकिन हाइट इंक्रीज करने में भी बादाम काफ़ी मदद कर सकती है, क्योंकि बादाम में काफ़ी न्यूट्रिशन होते हैं। गाइस देखिए, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, अगर आपको हाइट इंक्रीज करनी ना तो वो सभी चीज़ें आपको फॉलो करनी चाहिए जो आपकी हेल्थ के लिए अच्छी है, जिसमें काफ़ी न्यूट्रिशन होते हैं। सभी तरह के न्यूट्रिशन अगर आप लेंगे ना तो 100% आप जितना वर्कआउट करते हैं ना तो वर्कआउट कम करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी हाइट इंक्रीज होने लग जाएंगी। उसके लिए आपको चाहिए अच्छा न्यूट्रिशन, तो आपको बादाम का सेवन भी करना चाहिए, क्योंकि बादाम में याददाश्त तो मजबूत करती है, साथ ही हाइट में काफ़ी मदद करती है, क्योंकि बादाम में calcium, protein, vitamin D, C सभी तरह के पोषक तत्व आते हैं, मतलब कि सभी तरह के न्यूट्रिशन होते हैं भरपूर, तो वो आपके हाइट इंक्रीज करने में मदद करेंगी। आप, आपको करना क्या है कि जब भी आप रनिंग करते हैं, कुछ भी करते हैं या योगा एक्सरसाइज जो भी आप कर रहे हैं वर्कआउट हाइट इंक्रीज करने के लिए, उसके बाद आपको कम से कम 5 से 6 बादाम को रोजाना खाना है, रोज रूटीन पे बढ़ाना है। मतलब कि आप स्टार्टिंग करें तो 5 से 6 करें, फिर आप 10 तक कैपेसिटी रखें, फिर 11 12, इस तरह आपको बढ़ाते रहना है। अगर आप भी हाइट इंक्रीज करना चाहते हैं बादाम को ज़रूर ऐड करें, तभी आपकी हाइट इंक्रीज होंगी गाइस। फोर्थ नंबर पे है सैलेड। अब क्या करना है कि जब भी आप वर्कआउट करते हैं, सैलेड एक ऐसी चीज़ है जिसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। सैलेड में मतलब कि आप किसी भी चीज़ को, आपको पता है कि सैलेड टमाटर है, खीरा है, सभी चीज़ों को ऐड कर लेते हैं, मूली है, मतलब कि सभी ताज़ी जो सब्जियां होती हैं उन सभी को ऐड कर कर हम सैलेड तैयार करते हैं, वो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। क्योंकि गाइस होता क्या कि उसमें काफ़ी न्यूट्रिशन होते हैं जो आपके हाइट इंक्रीज़ करने में काफ़ी मदद करते हैं, तो आपको सैलेड का कहीं ना कहीं यूज़ करना चाहिए। जैसे कि मैंने बताया बादाम, अखरोट, ये थोड़ी बहुत महंगी आ सकते हैं, लेकिन एक सैलेड, एक हरी ताज़ी सब्जियों का सैलेड अगर आप बनाकर रोज़ उसका सेवन करते हैं तो वो आपके शरीर को जितना अपने शरीर को न्यूट्रिशन चाहिए उतना देगा। और जब भी आप वर्कआउट करेंगे ना तो उसमें काफ़ी फ़ायदा होगा, तो उससे आपकी हाइट इंक्रीज में काफ़ी मदद मिलेगी। सैलेड ऐसी चीज़ें गाइस आपके सारे पोषक तत्व भरपूर मिलते हैं।
और ये पोषक तत्व हमारी बॉडी के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। आपका इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत करेगा, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता, मतलब कि प्रोटीन से भरा हुआ रहेगा बॉडी पूरी की पूरी, इस तरह रहता है कि आपकी हाइट इंक्रीज में काफ़ी मदद मिलेंगी। गाइस तो सैलेड को तो आपको ऐड करना ही चाहिए अपनी डाइट में, मतलब फोर्थ नंबर पे आप सैलेड ऐड करेंगे ना तो हंड्रेड परसेंट आपकी हाइट इंक्रीज में काफ़ी मदद मिलेंगी। गाइस फाइव नंबर पे फ्रूट्स। और फ्रूट्स में गाइस एप्पल है, बनाना है, अनार है, चुकंदर है, ये सभी आपको ऐड करना है। गाइस होता क्या कि हाइट इंक्रीज के लिए अक्सर लोग एक ही चीज़ पर फोकस करते हैं, वो है वर्कआउट। वर्कआउट के अलावा वो उनको कुछ पता नहीं होता, मतलब कि वर्कआउट करना, रोज़ पंद्रह दिन दिए तो पंद्रह दिन की एक्सरसाइज करना, बीस दिन दो महीने करना, लेकिन एक अच्छी डाइट न्यूट्रिशन पर बिल्कुल फोकस नहीं करते कि कौन से फ्रूट्स खाने चाहिए। मतलब कि जो हेल्थी फ्रूट्स होते हैं जैसे कि एप्पल है, बनाना है, ये सभी को आपको डाइट में फॉलो करना चाहिए। इनसे काफ़ी मदद मिलती है हाइट इंक्रीज में। अक्सर होता है क्या गाइस, आप वर्कआउट तो अच्छे से कर लेते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में न्यूट्रिशन की कमी रहती है। न्यूट्रिशन की कमी रहती है तो आपकी हाइट इंक्रीज में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, समस्या आती है। इसीलिए गाइस मैं बोल रहा हूँ, अगर आपको हाइट इंक्रीज करनी है तो सभी तरह की तैयारी करेंगे तभी आपकी एक अच्छी हाइट बढ़ पाएंगी। हाइट अच्छी बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है कि इंस्टाग्राम पर मुझे डीएम करना है, मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर चार्ट दे दूंगा कि आपको हाइट इंक्रीज करने के लिए डाइट कब लेनी है और कौन से फ्रूट्स अपनी डाइट में ऐड करना चाहिए और कैसे क्या वर्कआउट आपको रूटीन करना है। उसके लिए गाइस आपको क्या करना है, मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करना पड़ेगा। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहाँ पर जाकर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। सेकेंड चीज़ है कि गाइस जो भी मैंने फ्रूट्स बताए, अगर आप इन सभी को फॉलो करते हैं और जो भी मैंने हाइट के वीडियो डाले डिस्क्रिप्शन में, अगर उनको भी फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट गाइस आपकी हाइट इंक्रीज होगी। उसके लिए आपको थोड़ा समय लगेगा गाइस। होता है क्या कि आप पाँच दिन दस दिन कर लेते हैं और नाप लेते हैं कि मेरी हाइट तो बिल्कुल नहीं बढ़ी, ऐसा नहीं होता है गाइस। थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन चीज़ें ऐसी होती है कि सभी की बॉडी अलग अलग तरीके से काम करती है, इसीलिए आपकी बॉडी किस तरह वर्क कर रही है वो आप पर डिपेंड नहीं है, वो आपके न्यूट्रिशन पर डिपेंड है, वो आपकी डाइट पर, आपकी एक्सरसाइज, सभी चीज़ों पर डिपेंड रहती है। तो गाइस इस वीडियो में मैंने बताया 5 फ्रूट्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो गाइस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा, और पास में बेल आइकन बटन पर भी जरूर क्लिक करें। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।